यूपी बोर्ड के बच्चों का टेंसन अब ध्रे-ध्रे खतम हो गया है तोंकि जो बच्चे क्लास टेंस में थे उनकी इंफार्मिशन को बोर्ड द्वारा मांग लिया गया मतलब उनके रिकार्ड को बोर्ड ने अपने पास मंगवा लिया है अब बात है रिजल्ट कब तक मैं आपको बात बता दे रहा हूं कि 127 बोर्ड के बाद फिसे बोर्ड ने सारा रिकॉरड लेना सुरू किया है लेकिन आप लोगों देखा कि सिबस्मीत के रिकारड अभी धरी-धरी जा जा रहा है इस वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे और अफिस्यल नोटिफिकेशन बोर्ड की कब तक ध्यान दीजिएगा इन सारे एक सबसे बड़ी इंफॉर्मिशन निकल के आ रही है कि यूपी बोर्ड का अब तक कोई भी आफिस्यल नोटिस नहीं जारी हुआ है ठीक है आप जाके बोर्ड की वेपसाइट पर देखोगे तो वहाँ पर आपको कोई भी एक्जाम प्रमोट से सम्मझित कोई भी आफिस्यल नोटिकेशन नहीं मिला है तो और साथ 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 मैं आपको बता दूँ कि जो नया पैटर्न है एक्जाम देने का बच्चों के पढ़ने का कब से लागू होगा और जो सलेबर से क्या कम होगा इंसाल इस सब चीज़ों पर हम लोग चर्जा करेंगे वीडियो को सेयर कर दिखाऊंगा कि आपका जो बोर्ड पेपर है उस पर कोई भी आफिशल नोटिफिकेशन कब तक आने वाली है यहां आपको दिखाए देरा होगा कि लिखा हुआ है बोर्ड ने स्कूलों को छात्रों के नौवी के नमबर आनलाइन पोर्टल पर अपलोड करने के लिए 24 मई टक का समय दिया है पले यह स मजे कम था अब दिरहें समय क्या कर दिया गया है बढ़ा दिया बढ़ाद है एकम तक कर दिया गया है नीचे आता हूं तो देखिए हहां पर एक्जाम्स के सम्मन्द में कोई भी अधिकारी घोषडा नहीं की गई है मतलब कि अब तक सिर्फ आपका नंबर ही मांगा गया और यह अनुमान लगाया जा रहा है एक्सपर्ट्स द्वारा कि आपका प्रमोट कर दिये जाएगा आपको तो जहां तक यह सही भी अब उनके आगे कोई रास्ता भी नहीं है यहाँ पर देखी आप लिखा हुआ है बता दें कि दिखरा यहाँ पن लिखा हुआ है बोर्ड इन नम्बरों के आधार पर Mark Sheet बनाने की त्यारी की त्यारी करेगा जलती सुरू करदेगा अब लिखा कि दसमी की एक्जाम्स कैंसिल होने के सम्मन्द में अधिकारी घोषडा 24 मई के बाद ही की जा सकती है क्यों हलाकि जरूरत पढ़ने पर बोड या समय सीमा पढ़ा भी सकता है कोजोर ने कि 24 तारीक को आपका नोटिफिकेशन आये जाएगा अब जैसे यह आगे बढ़ता जा रहा है तो बच्चों के मन में डाउट्स बढ़ते जाएंगे तो मैं बच्चों को बता दूँ कि आप लोग अपने डाउट्स को अस्तिर रखिए और पढ़ना चलू कीजिए इन सब चीजों के बारे में आपको जो भी लेटेस्ट निउस आएगा मैं आपको देता रहूँगा लिखा हुआ है कि 12 हमीं बोर्ड एक्जाम्स की बात करें तो अभी तक इस संबंद में कोई सूचना नहीं मिली है बोर्ड सचुने खाय कि अभी तक कोई फैसला नहीं लिया गया इसके बारे में राज में 25 मई तक लागो आंसिक लागडाउन के बाद अधिकारिक बैठक पर कोरोना की इस्तिती पर पिचार करेंगी जिसके बाद कोई नहीं लिए मतलब की बोर्ड पेपर पर क्लास ट्वेल्ट का 24 मई के बाद ही कोई डिसीजन लिया जा सकता है ठीक है तो यहां पर आपने देखा कि सिबेसी मोड बोर्ड की आज मीटिंग होने वाली है इस मीटिंग में क्या होगा उन्हें आज देखा जाएगा लेकिन इस मीटिंग के बाद यह तैयं हो जाएगा कि अब यूपी बोर्ड कीन कीन चीजों पर चर्चा करने वाला है अपने मीटिंग में तो आपको समन्द में आया कि अधिकारी घोश्रा 24 माई के बाद ही होने वाली है साथी साथ मैं आपको बता दूँ कि जो सलेबस को लेकर आपके मन में डाउट है उसमें अभी कोई भी ऐसा डिसीजन नहीं हुआ है कि आपके सलेबस को कम कर दिया जाएगा हाँ कई बच्चों के मन में ये डाउट है कि सर क्या सलेबस 2020 वाला ही हम लोग पढ़ेंगे सलेबस कि उससे अधिक सलेबस हो जाएगा फिर पहले वाला सलेबस जो 2019 में पढ़े तो वाला सलेबस आ जाएगा तो मैं आपको बता दूगा आप भीना सलेबस कि चीनता किये ही आप लोग पूरे णोब पूर में पढ़ें जो ही अफिसल लोठिकिशन आयागा कि इसलेबस कम हुआ है या फिर बढ़ा दिया गया तो मैं आपको बता दूगा तो आप लोग अपनी पढ़ाई जो नहीं होगा तो वी लुग विदाउट सेलेबस की चिंता किये हुए पड़े हाँ नया पैटर्न लागू करने की बात है तो मैं आपको एक पेपर की कटिंग दिखा रहा हूँ उसमें क्या लिखा हुआ है देखिए यहां द्यान से देखें तो लिखा हुआ है हाई स्कूल और इंटर की परिच्छा का बद्रेग पैटर्न तीन घंटे के पेपर दो भागू में होगा तो चुकि पलिन आई थी आप लोगों को पता होगा कि अप 3 घंटे के पर दो भागू में होगा लेकिन इसी भीच कोरोणा का महौल आ गया तो अब क्या सेच्वेशन होगा उसके इनुसार देखा जाएगा समय के इनुसार आउर नीची आते हैं तो लिखा हुआ है सत्र 2021-22 से लागू होगा नया पैटर्न यहां पर लिखा हुआ है या इस वाले पूरे परे हम लोग टाइटल को लिखा हुआ है परि अच्छा के लिए वार्षिक सेमेस्टर माडल पर भी विचार किया जाएगा जो कि जो करोना महावल है इसमें क्या नया पैटर्न लागू होगा इस बारे में देखा जाएगा लेकिन सबसे पर अभी क्या कोशन है कि आपके एक्जाम का सेलेबस की बात करें आप आप ऐसा क उसे सलबस पढ़ते रही है अपना जो भी 2020 में सलबस था उसके नुसार जब नया सलबस होगा तो सुरू से फिर पढ़ लिया जाएगा आप लोग फिकर होकर अपने पढ़ते रहें और पढ़ाई करते रहें वीडियो जो भी मैं बनाता हूं इसको सेयर करा ना बोलें आप सेयर ही मैक्सिमम बच्चों को एक जोड़ करकी साइमली को बढ़ा कर सकता है मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक एर